अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर ज़रूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए कितनी दूरी पे हैं? सर, तेयर सर की गाड़ी इसी रास्ते पर करीब सौ मीटर टूर है सौ मीटर है? अगर फोन क्यों नहीं उठा रहा है वो? एकाषऊ हा हुआ, एकेल, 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 एकेल e एकेल, महीं एकेल, एकाषऊ हएल-एक PS-4 एकाषणों, हँआß है, हम एकेर,इस क्यों फ्हाइज घ्र माहा है यह जो जो प्रभाने कि अज़े वारिस नहीं है अज़े पूरी उमीद थी आप और आप किसी आड़ी टीम उस वारत को सही सलामत अपनी मन्जिल तक पहुचाएगी मगर क्या रामनजन जी उस वारिस के बारे में हमारी टीम के अलावा आपको और आपकी टीम को भी मालूम था क्या मतलब? मतलब यह कि आपकी टीम में से कोई गद्धार है जिसने उन लोग को खबर कर दी हमारे कोपिया प्लान के बारे में आप लोग लोग ने लास्ट मिनट में अपना प्लान बदल लिया था आप लोग किस रास्ते से जाने वाले हो, किस मोटल में रुखने वाले हो, इसकी ख़बर नहीं की मुझे. लेकिन आपको ये तो पता था, कि वो वारस लेकि हम लोग अशोकनगर की लैब में जा रहे हैं. सर, इस रगू से बहुत पूचा, लेकिन इसकी सुवी एक ही जग़ा पर आकर अटक गई है, इसने ये सारा काम सिफ पैसों के लेए किया, लेकिन वो पैसे दिये किसने, ये इस नहीं पता. अगर सच नहीं बताया ना, तो पैरों पे खड़ा बे नहीं हो पाएगा, समझागा? साब, मैं सच बोल रहा हूँ साब, मुझे इस काम के लिए एक करोड रुपे मिलने वाले दे साब, और कुछ नहीं वालू साब, सच ची है, एक करोड? कौन है ये, जो तुमें एक करोड देने वाला था? साब, मैंने बस आवाद तुने दे साब, मुझे कॉल आया था साब, प्राइवेट नंबर से, उन्होंने मेरे घर के पिछे गुदावन पे पाँट लाग रुपे एडवांस भी डाले थे साब, और कुछ नहीं मालू साब, सच बोल रहा हूं साब, साब 0.22 caliber की गोली टीनी के गोली सां देह इस एब सिर शां के गॉद्ह, जाए गोली के गोह, रैहीं, और इन गोलीों के नीचे रिम भी है जी देखिये एक लिवेये रिसरज रपर जो गोली हां चली था हूं, उनके नीचे रिम नहीता और ना वह 0.22 caliber की थे थी वो थी 0.45 केलिऻ की गोलियां और सेर इस हमले मेव ना थो उत्माल हिसमाल किया था और ना ही ज्यादा केलिवर की गोलियों के वही तो रजात वही तो इसका एक ही मतलब है कि वा और वारश पाने के लिए सिर्फ एक ग्रूप नहीं और भी एक ग्रूप है एक वो ग्रूप जिसने रिसर्च लैब पर हमला किया था और दूसरा ग्रूप जिसने दया पर गोलिया चलाई थी सार इसका मतला बाभ हमें सिर्फ एक नहीं दो दो ग्रूप्स को डूढ़ना है हाँ हाँ लेकिन सबसे पहले ये पता करना पड़ेगा कि जिस ग्रूप की पास वाइरस है वो लोग गौन है एक सुराग है बॉस एक सुराग है जिससे आप लोग उन तक पहुंच सकते तो यार जल्दी बताना सारूण के बताता हूँ आई यह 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 उस बॉंब के टुक्डे हैं जिसका इस्तिमाल करके मुझ्रिमों ने उस बैन की धजिया उडाई इस बॉंब में टाइमर के साथ साथ फईटिलाइजर भी मिला है दिगिन इसमें अनोखा क्या है वो बता अनुखा ये है बस, कि ये बाउम दिखने में तो बहुत छोटा सार्टिक इन बॉक्स जैसा है, लेकिन है बहुत खतरनाक इस बाउम का इस्तेमाल बड़ी बड़ी फैक्टरीज में एक्स्पोजर के लिए किया जाता है और एक बात, इस बाउम के कॉंपोनेंट बाजार में आसानी से नहीं मिलते हैं बड़ी बड़ी फैक्टरीज को भी खास परमीशन लेकर के स्पेशल ओर देकर के मंगवाना पड़ता है तो फिर जरूरी सारा सामान किसी फैक्टरी से चुराया गया है पता लगाना पड़ेगा ऐसी कितनी फैक्टरीज और इंड़स्टीज हैं जहांपर ऐसा सामान इस्तमाल होता है सर अ क्या पता जला बाउम के बारे में रह जाए तो एसी बाउम पाइपलाइट कंपनी जी एक्टरी को इंफरम कर दिया है जैसे ही पता चलेगा कि ये बॉम कहां से खायब हुआता, हमें खबर मिल जाएगा सर, उस नकली नंबर प्लेट वाली गाड़ी का पता चल गया जैसी नंबर से ढूंड लिया कि वो गाड़ी किसकी है किसकी है गाड़ी? सर, यूनीक टाक्सी कंपनी की है अच्छा, यूनीक टाक्सी कंपनी सर, व वेन किसी ने बुक नहीं की, वो दो चोरी हो गी थी क्या? वेन चोरी होई थी? हाँ सर, कली वेन चोरी होई और कली मैंने पुलिस में रिपोर्ट में लिखवा दी थी जूट तो नहीं बोल रहे हो क्या सर, मैं जूट क्यों बोलूँगा एक तो मेरा इतना बड़ा नुकसान हो गया, उपर से आप मुझ प इशक कर रहे है अच्छे ये हुमारी वेन यहां से चोरी होई थी हाँ सर, यही वो जगह है जहां मेरी वेन खड़ी थी यहां पर खड़ी थी सुरश सुरश कर क्या ना तुम कुछ नहीं, वो कच्रा किरा पड़ा था मैंने सुटा उठा के बार प्हेंग दूँगा इना देखा यह तो रेस्टॉरंट का बेल है वाज बजे यहां से सैंवेच करी था गया परेड सैंवेच यह कितने बजे चोरी हुई थी वैन यहां से? श्तर रेक होई, शाम अट बजे शाम अट बजे वैन चोरी हुई और पांच बजे कैफे केमानी से सैंवेच खरीदा गया और उसके बाद वैन चोरी हुई कैफे केमानी तो आपके वैरांस से सिल्वर बॉक्स गाया था? हाँ सर ऐसे कैसे बॉक्स चोरी हो गया आपके सिक्यूरिटी कार्ड खराटे मारे थे क्या? नहीं सर सर वह दर असल दो जमें पहले वैरांस में आग लगी थी शायद उसी दोरां किसे ने बॉक्स पश्रा लिया होगा रियाग लगी कैसे? सर वह शॉर्ट सर्कृरिक वैसे उसके बाद हमने में बोड को चेंज कर दो दूसरे शिफ्ट कर दिया थे जहां ये में बोड पहले था तो उजगे दिखाएगे? आए सर सरी ये रह बोड़ आए आग लगी नहीं लगवाई गई है तकि आग के बहाने सिल्वर बॉक्स चुराया जा सके क्या आग जान भूचकर लगाई गई थी? जियां किसी ने जान भूचकर इस फ्यूज में ये मोटी तार लगाई है तकि जब शॉट सर्किट हो तो ये फ्यूज ने उड़े और आग लगती रहे मतलब जिसने भी ये किया है वो आतंक वादियों से बिला हुआ है इस पावर बॉट पे जितने भी उंगलियों के निशान है उठालो उठालो क्या लेंगे सर्ट? आइस्क्रीम, फ्रेंच प्रेंच प्राइज बर्गर सेंड़िच? मैं सी एडी से सी एडी? क्या बात है सर्ट? जाल शाम को पांच बजे आपके हैं आपके हैं ऑने सेंड़िच करिए जाता है यह रहा उसका बिल कि यान से देखिए इस बिला और अपने दिमाग पे जोर डालिये और बताईए किसने खरीदा था हूँ कि सर ऐसे तो रोज पचास लोग पनीर सेंडविच के लिए आते हैं ऐसे कैसे याद रख सकता हूँ तुम नहीं बता सकते लेकिन ये CCTV फुटेश ये तो बता सकती है ना कि कौन और कब आया था फुटेश दिखाव जरा जी सर ये ये पांच बजे का फुटेश दिखाव सर यही दोनों बंदे आयते पांच बजे पनीर सेंडविच लेने है सर असा लग रहा है कि एक आदमी ने दाड़ी लगाई हुई और ये दूसरे ने टोपी और चश्मा लगा रखा था तो ये तोनों के तोनों ये इस पदल कर यहाँ पे आये थे ये फुटेश चाहिए मैं पुरी पुटेश करो अब रिवाइंड करके उसके हाथ पर जूम करो देखना दारा देया उसके हाथ पर कुछ है हाथ पर टाटू बनाए ती एस सर ये टी एस क्या हो सकता है सर हो सकता ये इस मुझरिम के नाम के इनिशल्स हो हाँ हो सकता है पुरी एक काम करो हमारे कRIMINल लेकार्स रेकों देखो किमें-किन मुझरिम के नाम ती एस से शुरू होते है सर एक मुझ शर मुझेसा लगता है के ये टाटू मैने पंश्हाल के देखा है सर आपस मुझरिम को पह चानते है तोईटी को देखकर लगता है कि इसादमे के साथ कही ना तो कही मुद्वेड हुई है तीजाशन, तीजाशन, तीजाशन पुर्वी, इस तेजाशन की फूरी कुंडली निकालो, बताओ क्या है हमारा सर चल्ट से तेजा तो गाडियां जुराता है को अच्छा अब यहादा मार्श में जब मैं नासिक जा रहा था तब रास्ते भी मैं एसे कार चोरी करते हैं पकड़ाता है कि छोटा मोटा चोड है इतने बड़े शडी अंत्र में सकाथ कैसे हो सकता है एवनेत है जिस सरसी स्खेल में रगु का इस्समाल किया गया उसी तरह अप्टीजा का भी समाल हो रहा है इस खेल में बहुत से चोटे मोटे प्यादे हैं और हमें चाहिए वो जो इन प्यादों को कुमारा है सर उस पाइवलाइन कंपनी के लेक्रग सीडी बूर्ड में जो उगलिगे निशान मिले तो इसके रिपोट अगले है किसके उगलिगे निशान है सरो किसी निमांशू नाम की आदमी की है इस निमांशू ने रभ जाकर के वो वाइरस उन लोगों को बीचेगा ज जो लोग हमारे देश के किलाफ साजी शुरच रहे हैं इससे पहले कि वो कुछ करे है पता लगाओ पता लगाओ ये चुहा किस बिल में जाकर चुपा है कि तेश की सुरक्षा का सवाल ने जल्दी बढ़ा है साज बोल्रें कि अब ही वह की थेश बोल्रे लग़िए आप इसलिए कि उनको सच में कुछ भी बता नहीं है कि अच्छी तरह से मालू है तू निमांचु के लिए काम करता था इसलिए सब कुछ सच सच पता थे वरना सियाईडी के हाथों एक गून हो जाएगा अंकर रिलो साप गुड़ा तो साइट रोको साप तो पता इसलिए में इसलिए पताव प्रवा तू नम्बर आड्रेस कुछ भूर में पता है टो आपको कुछ नहीं पता अबर है अपनके पास एक फोटो है साब शाहत हो की काम आजे याजिए वरड़े कातना हो साब कि यह विए ते कोना साब करें कि वोटर हुए यह है तो लगता है ना शाहिद यह निमान्शु भाई के नए अड़ेगा है उपने एक दोस्ते मुन्ना उसी ने बेजे ला तो कि अपने उसमन्ना चे पूछना कहा काई लगता है ना तो उसका कोई पोन नंबर है ना कोई अड्रेस सची बोले लों साप यह बंगलो जो है समंदर के असपास कहीं लगता है यहां पी यह कार पिकड़ी है एक्स वाइपी 5051 पता लगाओ यह कार किसके नापे रजिस्टर्ड है इस गार से ही पत्रह चलेगा इस बंगलो के पारे में संबल के निमांचो अटैक कर चकता है किस्वार यह किस्वार इस बंगलो चार यह alे जाएपी किस्वार आफ़ बंगलो कार यह टुटैंने किस्वार एक्सेल वाले लाएबाबगा थानन जाता में घचल प्यर्ग कर भजर, झाल करो काभी हूं पुरा गर खाली है, लगता है बाकी लोग भाग गया है, अबीजित, ज़रूरू यह निमान्चु वाइरस लेकर भागा आया है, काम करो तुम दोरू, चेक करो इन कीजिए बे, दिखो कोई फोन नंबर या एडरिस वगरा मिलता है क्या, तो यह कलू कह रहा था, बड़ा सौधा करने वाले है, अबीजित, जो कुछ भी हो, लेकिन इस से पहले कि यह वाइरस हमारे देश के दुश्मेनों के हांतों पड़ जाए, इस निमान्चु को हमें पकड़ना ही होगा, सर, हाँ, सर इसके पास ही मोवाई मिला है, अबीजित, यह देखो, इसने निमान्चु को मेसेज भेजा है, कि वाइरस के लिए एक और खरीदार मिला है, उसे मैं खतरपूर फैक्ट्री भेज रहा हूँ, एक और खरीदार, इसका मतलब यह निमान्चु किसी एक गैंग को वाइरस नहीं बेज रहा है, सर, और भी लोग पढ़ें इस वाइरस के पीछे, कि यह निमान्चु इस वाइरस के निलामी कर रहा होगा खातरपूर फैक्ट्री में, हाँ अभी जीद, एक काम कर रहा है, अभी जीद, तुम अपने लिए एक नकली नाम, एक नकली आइडेंटिटी ले लो, मैं तुमें और निमान्चु को एक मेसेज भेजता हूँ, तो और बंदों को खातरपूर फैक्ट्री बेज रहा हूँ, किया हुआ, कौन हो तुम दोनों, हम मारको है, और यह मेरा छोटा भाई टार को हम लोग वारस खरीदने को आया है, तुम धिरे बोलो धिरे, हम लोग वायरस कारीडने को है ठीक है ठीक है अंदर अव अंदर प्रुको आप उनके आदमी का मेसेज्ग दिखा उ एक तुम आम दा आ चाने दा चोटे जाने दो जाने दो मेसेज देखना है हाहा हा यह हाह यह वाइरस चाहिए तो खतरपूर फैक्ट्री पहुंच जाओ एक मिनिट यह गन है अ अम लोग के पास गन नहीं होगा तो के लॉलीपॉप होगा लेकिन यहां पर यह गन अलोव नहीं है फिरीक है हम लोग यह वाइरस करीद्ने आया है गोली चलाने थोड़ी नहीं आया है आज-अध णि अ बॉस ये मारको और ये इनका छोटा भाई टार को अलो ने मांचो अलो मारको टार को पहले कभी सुना नहीं इन दोनों के बारे में इसलिए तो हम वो वाईरस खरीदने को आए उस वारे से हम वो ढूम मचाएगा वो ढूम मचाएगा ये इंटर पोल का पुलिस भी हमारे नाम से धर धर खाते हैं कहां से पकड़ के लेके आए इन दो नमूनों को कितना कीमत है तुमारा वाईरस का सबसे ज़्यादा कीमत हम देगा बिठाओ इन दोनों को चलो अंदर आजाओ नमूना बोला तुमको हाँ तो अब वक्त आया है निलामी शुरू करने का हमारे पास या तीन खरीदार मौजुद है इस वाईरस के लिए देखते हैं यह अनमूल वाईरस किसके नसिब में है एक मिनिट निलामी से पहले हम वाईरस देखना चाहते हैं ए चुप जो वाईरस खरीदेगा वही उससे देखेगा कोई बात नहीं है खरीदार है उन्हें देखने का पूरा हक है पपो इन सब को माल दिखा दो कि वाईरस यहीं पर है हाँ तो निलामी की शुरुआत होगी दस करोड रुपे से चलिए बोली लगाईए ग्यारा करोड बारा करोड बंदरा करोड बीस बीस करोड बीस करोड चालीस करोड हाँ चालीस करोड हाँ चालीस चालीस करोड पचास करोड साथ करोड बस साथ करोड इस अनमोल वाइरस की कीमत तो सो करोड भी कम है कदरदानों बोली बढ़ाई है है कोई साथ करोड एक साथ करोड दू साथ करोड तीन मुबारक हो मारको और टारको वाइरस आपका हो गया पैसे लाए हो कैसी बच्चों वाली बाते करते हो निमाशू साथ करोड रुपए कोई पॉकट में लेके घुमेंगा यह लो मेरे इस मोबाइल पोन में अपना अकाउंट नम्बर टाइप कर दो तो मिनिट में तुमारे अकाउंट में पैसे ट्रांसवर हो जाएंगे लाइए लेंगे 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 अचमारे लेंगे लिए तुम्हारे साथ काम करके मार को और डारकों को बहुत मज़ा आया लाओ, अब वो पायरस हमको दे दो लाओ लोग वायरस ये लोग नहीं, हम लेकर जाएंगे ए गर निचे कर ये ठीक नहीं है, गर निचे करो ए ये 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 चीटिंग है निलामी हम जीता है दो मिनट के अंदर निमाल्चु के एकाउंट में साथ करोर रुपए पहुचने माले हैं अपने आदमी को बहुल, गन वीचे करे और मैं सारी गोलिया तरी खोपड़ी में डाल दूगा वेरी गुड वायरस मुझे दू अप्पू, वायरस दे दे वायरस लेकाभी निखल गया ओपातीब वायर को, लिजा, को अप्पू, अप्पू, अप्पू प्रब्रबबग्टाओ लिए एक साहा क्राइड़ अच्छ। कर दो कर दो कर दो कर दो अप्शासः कर दो कर दो कर दो कर दो अब डिसमा मो खुलते हैं अब है के अदी बेर दोड्करन के बास लेचे पहें जो कि जाथ जाथ जट जट मैं जट बिली मताथ आप बोलो गड़ा रख चुड़ा के खाल देगे गए रहे सब जशे नहीं मालेगा सब लातों के बूद्ध पाथ वसे नहीं माल सब माल सब आप लोग पर यकीन को यह करता है सब कि जूट बर के क्या मिलेगा सब जट आप तंगवादी पर यकीन करें एक देश-द्रोई पर यकीन करें सब में देश-द्रोई नहीं हूँ सब मैं तो मैं तो पिछले ही अफ्टेश के रहों सब जुड़ा हूं सब अगर मुझे पहले पता हुता सब इस लोग देश को इतना बड़ा नुपसाल पचाने वाले है तो मैं कभी लोगों का साहत नहीं है दा हजा वाली घर किसने का तुम्हें इस गेंग बेशामिलो के लिए सहां सहां पेसों के घादेर सब्सके नहीं देर लोग के साहत जुड़ था अच्छा तो पर निखना धी नहीं स्यवानें वाले हैं यह साफ यह लोग कुछ बता दे नहीं यह सुना मुझे तो आज सुब़ी में द क्यों में नहीं कहता दा कि हम भा वार गahl से यह हमला करने वाने दाएं फिर्से साफ हाफ बहले कब किया था हमला बज़ इससे पहले जो सरकारी बिल्डिंग पे हमला हुआ था, वो हमला भी हमें लोगों ने किया था, साथ। सरकारी बिल्डिंग पर हमला किया था, हाँ? और कहते हो कि तुम देश्द्रोई नहीं हो। नाम क्या है तुमारे बॉस का? है कौन वो? हुआ हुआ होुआ अ जुए है, सफ, साथ। नामみ झाला यूआ जुए है, साथ? उर्भी, फश्चरकी क्रम purple हमे रेको इस क्षरोड च़ै करो क्या पता चलता इस नाममदर के पारे पे साथ, साथ, कबसे बेरे आनिंग चल रहए थी तुमारी किस समले की? बारेत तभी से उसलेता है जब से जब निमाची के गिरो वाले विद वायरस के निचे स निकाल के लए गेते यह इस बात की जानकारी आमतर उसके कुछ खस आजमियों कोई होती थी कुछ नहीं पता था कुछ नहीं पता सुनकी हमारे कान सड़ गये थे हाँ, वायरिस कहा है बता दे, वरना तेरा क्या हशर करने कानून कि हम भी नहीं जानते हैं, अन्या सर, दामोदर नाम कोई भी मुझरिम है, हमारे क्रिमिनल रिकार्ड्स में नहीं है सर, यह आदमी हमसे अभी भी जूट बोता है, इसने अपने बोस का असली नाम अब तक नहीं बताया है अब उजे तो उसका नाम दामोदर ही बताया गाता साब हो सकता है उसका नाम कुछ और हो साब उसकी शकल तो देखी होगी तुमने हाँ साब, देखिए साब तो फिर उसका स्केच बनवाओ, समझे, और अज्डा बताओ अभी जिक्त, पुरीवी के साथ दूतर हो जो हम लोग इस सार्व जाते हैं सार्व, सार्व, कोच बीन ने मिला, खाली पड़ाओं सार्व, कर्या एक, विल्डिंग का प्लान मिला है अभी जिए, किस बिल्डिंग का प्लान हो सकता है सर, हो सकता है इनके चुटने का को एक लाटना हो नहीं, निकिरो, मुझे नहीं लगता, ऐसा खतरनाख वायरिस लेकर उपार पार रड़ा नहीं बदलेंगे मुझे तो लग था ये लोग इसी बिल्डिंग में वायरिस रहलाने वाले हैं नहीं प्लान होता है पिनित, वता जला किस बढ़निंगा नक्षा है? में, अविधा करिए, शेर की सारी कमेर्शियल बिल्डिंग की नक्षे मैं चैक करणा है और अमर पस्वक्त बहुत कम है कही है सानों कि हम इसी नक्षे में उल्चे रहे हैं और आपर अठा कुझा है वायरम्स का सार सर उस सत्या ने जिस दामोदर का स्केच बनवाय था वो दामोदर नहीं, उसका नाम अंशुमन है अंशुमन? कोई बुरा नपापी है या नए सर, अंशुमन कोई मुझरिम नहीं है बल्कि एक आमी ओफिसर था वाट? आमी ओफिसर? आर्मी ओफिसर तरह याद आया 2008 में अंशुमन नाम के एक ओफिसर को दुश्मन देशने पकड़ा था उसे मार भी डाला था तो जरूर ये वही अंशुमन है वही अंशुमन है सर मगर ये कैसे हो सकता है एक मरा हुआ आर्मी ओफिसर ये काम कैसे कर सकता है सर शायद ये दामदर अंशुमन के भेस में ये सब कर रहा है अंशुमन का चेहरा लगा कर नहीं निखिल ये तामदर तो लोगों के सामने आने के लिए तयार ही नहीं, किसी ने भी उसे देखा नहीं, तो फिर वो अंचुमन के भेस में क्यों आएगा, नहीं, ये अंचुमन मरा नहीं, अंचुमन जिन्दा है, अभी भी अंचुमन जिन्दा है, सर अगर ये अंचुमन जिन्दा है, तो अपने परिवारवालों से जरूर मिलता होगा पुर्वी, इसके फैमिली का रेकाउड चेक करो सर, एक आमी ओफिसर क्यों अपने देश के साथ गद्दारी करें क्योंकि शायद उसके दिल में आज विस बात का गुस्सा है कि जब दुष्मन देश ने से पकड़ा तो हमारा देश और देश वासी ने उसे बचाने के लिए कुछ नहीं किया पर सर ये बात तो सच नहीं है, सरकार तो पूरी कोशिश करती हुने बचाने के लिए हाँ पूरी ये बात तो हमें भी पता है तेकि शायद उसे लगा होगा कि हमारे देश ने उसे पचाने की पूरी कोशिश नहीं की और इसली वो बागी बन गया सर त्रे नक्षा फुटल पूरे अच्छी नाच्छी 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 ने सर होटेल प्री इश्यार है मेरे पापा ने अपने एक साथ नोचावर करते देश भक्ति के नाम पे शहीद होगे इस देश पे और आप जीएडी वाले उन्हें देश जो ही कह रहे हैं उन्हें मुझ्रिम कह रहे हैं मुझ्री मिश्रिया मगर सच्चाई तो यही है कि आपके पिताजी मिस्टा अंचुमान ने देश को धोखा दिया है और अभी भी जिन्दा है और अपने ही देश के खिलाफ एक ऐसा शर्यंतर रच रहें ना जाने कि उसकी कीमत आने वाले कितनी पुछते चुकाएंगी यह न आप लोग मेरे बाप का यखिन क्यों नहीं कर रहे हैं चलिए मान लिया कि आप सच बोल रही है हां सूरज तरा कमरी की तलाशी तलाशी वो किसली है सच बोलने वाले तलाशी देने से कब से डरने लगे हैं रिया जी तर यह मोबाइल फोन मिला लेकिन इसमें इनके पिता अंचुमन जी का कहीं कोई नाम नहीं कहीं कोई नाम नहीं है एक काम कर दो असूरज इस मोबाइल को अच्छी तर जे चख करो और देखो कि रिया जी सबसे ज़्यादा फोन किन नंबर्स पर किये हैं तर यह पांच नंबर्स पर पांच नंबर्स पता करते हैं कि इनमेंसे कौन सा नंबर वाइरस की निलामी वाली जगा पड़ता सर अंचुमन का मोबाइल इस तरफ दिखा रहा है चलो चली चला अले सर आप लोग अंतर नहीं क्या सब्सक्राइब सर अलो सर कहिए मैं क्या सायता कर सकता हूं यार सायता तब करोगो जो फोन उठाओ गया कब से फोन कर रहे हैं उठा क्यों ने रहें आप लोग लोग क्या आर्मी वालों की कॉन्फरेंस सबी लोग उसी की भागदौन में लगए शायद इसलिए किसी का फोन के अंडी बर ध पता नहीं सर इतने सारे लोग किसका चेहरा याद रहूं पर बात किया सर अब बहुत सीरियस है काम करो सुबरा अच्छे तरह से सील करो कोई अंदर बाद नहीं आना चाहिए सिसी दीवी का लाइब कवरेज हमें देखना है अभी किसा अभी अभी जड़ी है शरी इसकूश मिश्ड़े का थरा अजरा आगा जाए प्लीज़ी जली दिखन से दिखना अच्छी तरस से श्रय कोई दिखा तुम्हें नहीं सर ना ही अंशुमन दिखा और ना ही उसके ग्यांका कोई आद मी अब तो मॉनिटर्स लगे हुए इसका मतलब वोटल में जो कुछ भी हो रहा है अंचुमान को सब कुछ पता है सर वो सकता है वो लोग कॉन्फरेंस हौल के अंदर ही हो जाँ वो फंक्शन चल रहा है नहीं कॉन्फरेंस हौल के बाहर में रेक्टरी वालों की बहुत टाइट सेक्रियोटी है वहां से अंदर गुसने की गलती नहीं करेंगे ये लोग सर इसका मतलब वो लोग वाइरस कहीं और से भी छोड़ सकते हैं बिलकुर श्रेया बिलकुल वाइरस है वाइरस कोई बौ या गुली नहीं एक बार ये वाइरस हृषमे फैल जाएं तो पता नहीं कितने लोगों की जान चली जाएंगी असने हृषमे अइयरी जज़े का सबसे आसान तरीका ये नहीं, नहीं, यह एंशुमन का आदमी है, सर वायरिस के निलामी के वक्ती से मैंने महाँ पे देखा था, तो इने रोखना होगा है, तो जा वरना गोली मार दूंगा, अगर हमें मोच से डर लगता, तो वायरिस कालने जैसा काम हमें नहीं नहीं दिया जाता हो, अफिसार वाकई, अंशुमन को सब ख़बर है, कहां क्या हो रहा है ललुराम, बड़ी देर से समझ में आया, जा तुम्हें इस बात की ख़बर नहीं है, कि C.I.D. तुम्हारे ड्रामे पर परदा डाल चुकी है, आस तुम लोगों की जाने लेना बादूरी नहीं, काई अर्पा है, इस देश और देश्वासियों को तबाह करना बस यह हमारा मकसद है, जब तक C.I.D. है, तब तक तुम जैसे लोग हमारे देश और देश्वासियों का कुछ नहीं कर तकते हैं, तोली चलाने की जरूद नहीं है, यह खुलते ही तुम सब के सब मारे जाओगी, यह लोग मैंटास्टीक, कारी तूर नहीं करें जब लोगे जेड़ूं कुता है इस अथा है वैससे तुम्हें क्या लगता है यह तुम्हें क्यालागता है यह थन्षुमंत इतना बेवकूफ है मेरे पास दो और वाइरस के कनिस्टर है भारत की तबाही अब निश्चित है निश्चित शर्मानी चीए तुम्हे जिस देश की फाउज का हिस्सा रहे हो तो उसी देश को तबाह करने की बाते कर रहे है कुछ नहीं दिया कुछ नहीं दिया मुझे इस देश ने चड़ रहा था मैं इतने सालों से दुश्मन की पदभूधार जेलों में और यहाँ यहाँ भारत के वासी आराम की नीन सो रहे थे क्यार मना रहे थे दिसको जा रहे थे इश्क रहे थे जो कुछ भी तुम्हारे साथ हुआ उस बात का हम सब को अफसोस है और ऐसी बात नहीं है कि सरकार ने कोशिश नहीं की ती तुम्हें बचाने की कोशिश की थी बस अब मेरी सिंदगी का एक ही मकसत है आरत की तबाई बर्मानी और यह रहा उसका पहला नबूरा यह अंचुमन बहात उस दिपाई आज पीड दिखा कर भाग रहा है आगे मत बढ़ना मैं कहता हूँ आगे मत बढ़ना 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 मैं खुद को कुली बहार नहींगा आगे मत बढ़ना इतनी असान मौत नहीं मिलेगी तुझे अग्शुमन तूने जो किया है उसका अंजाम तो जिलना ही पड़ेगा मुझे दुख तो इस बात का था कि जिस देश के लिए मैं आठ साल तक लड़ता रहा उस देश ने मुझे वापस लाने की कोई कोशिस नहीं की कोशिश की थी मगर दुश्मन देश के हिसाब से तुम मर चुके थे और मिस्टर अंशुमार तुमारे साथ आठ सैनिक पकड़े गए थे फिर ऐसा कैसे हुआ कि सिर्फ तुमी जिन्दा बचे क्योंकि आतंकवादियों से मिल गया था ये आतंकवादियों से देश को पेचने निकलाता अजर देश का रक्षा की भक्षक बनेगा तो दुश्मनों की क्या जरूरत है लेकिन जब तक हम है जब तक इसी आइडी है ऐसा नहीं होगा कभी नहीं होगा जए हैं जए हैं